कंपनी लॉ का दिसंबर attempt बहुत जल्दी पहुँचने वाला है और दिसंबर में हम लोग एंटर कर भी चुके हैं, इसलिए I am sure आप सबकी तैयारियाँ बिल्कुल अपने चरम पे होगी। इसलिए आज हम कवर करने वाले question five of June attempt जो पूछा गया था। क्वेश्चन फाइव को इतनी लेट हमने इसलिए डाला क्योंकि क्वेश्चन फाइव जो है ये पूरी की तरी, पूरी तरह से केस स्टडीज़ पे बेस्ड होता है और केस स्टडीज़ के अंदर इन डेप्थ नॉलेज की बहुत ज़रूरत होती है। Now I am sure कि आप सबका जो सिलेबस है बिल्कुल अप टू दी मार्क पहुँचने वाला होगा। इस समय आप इन केस स्टडीज़ को ज़्यादा अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं कि जून में क्या क्या केस स्टडीज़ पूछी गई थी। ये क्वेश्चन नंबर फाइव के ए में पूछा गया था, हैप्पी मोबाइल लिमिटेड जो कंपनी है, इन्होंने क्या किया, इनके पास जो है इनके पास जो है डायरेक्टर्स हैं, कितने हैं, नौ डायरेक्टर हैं। कौन कौन है जी? राकेश जी हैं जो डायरेक्टर हैं, श्याम जी हैं डायरेक्टर हैं, मेहुल है वो भी डायरेक्टर है, जिगीशा जी हैं वो भी डायरेक्टर हैं, कोमल है वो भी डायरेक्टर है, कविता है, आशीष है, आशीष क्या है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, गगनदीप है वो भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, और अनिल जी हैं वो है स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर। मैं आपको बता दूं पिछले साल दिसंबर में स्मॉल शेयर होल्डर के ऊपर एक अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा गया था पाँच नंबर का, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप देख रहे हैं दोबारा पूछा गया, तो ये आने वाले समय पे और पूछा जा सकता है, राइट। तो अब वो कह रहे हैं कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा कि जो डायरेक्टर्स हैं वो सारे के सारे सारे डायरेक्टर एजीएम में रिटायर होंगे। तो अब बताओ कितनों को तो करना ही पड़ेगा अगर हमारी मीटिंग है पंद्रह सितंबर 2022 को। ठीक है जी, क्वेश्चन क्लियर है जी। नौ डायरेक्टर हैं, उनमें से हम देख पा रहे हैं उनमें क्या है कि हम देख पा रहे हैं उसमें दो हैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर और एक है स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर। तो टोटल कितने बचे, लगभग छः डायरेक्टर हैं। ठीक है, आइए देखते हैं कि इसका एग्जैक्ट आंसर है क्या। चलिए सबसे पहले आपको बता दें कि कवर होता है सेक्शन 152 सब सेक्शन 6 में ऑफ कंपनीज एक्ट, जो कहते हैं कि unless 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 it is provided कि article of the company, articles के अंदर अनलेस नहीं दिया हो, टू थर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो दो तिहाई डायरेक्टर हैं वो लायबल हैं किस चीज़ के, वो रिटायर होंगे बाय रोटेशन। बाय रोटेशन का मतलब जो पहले अपॉइंट हुआ तो पहले हुआ, ठीक है जी। और वन थर्ड जो होंगे वो लायबल होंगे, मतलब टू थर्ड जो होंगे they are liable to retire by rotation, दो तिहाई तो ऐसे होंगे ही जो रोटेशनल होंगे, और उनमें से एक तिहाई हर एजीएम के अंदर रिटायर होंगे ही होंगे। I know थोड़ा सा कंफ्यूजिंग साउंड कर रहा है, मैं आपको थोड़ा सा आगे जब एग्जांपल पढ़ेंगे तो हम क्लियर कर लेंगे कि क्या होता है। ठीक है जी। इसके अलावा ये क्या कह रहा है कि directors who are liable to retire by rotation are known as rotational director. ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट डायरेक्टर्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम यहाँ पे रिटेन करना चाहते हैं। से हमारा एमडी है, हमारा सीएफओ है, जो कई कई साल से हमारा काम संभाल रहा है, उनके बिना हमारा काम नहीं चल पाएगा। तो वो जो होते हैं नॉन रोटेशनल हो जाते हैं। लेकिन ये सेक्शन ये कहता है कि कुछ भी हो, दो तिहाई तो रोटेशनल आपको रखने ही पड़ेंगे। यानी टोटल डायरेक्टर्स से के वन थर्ड से ज़्यादा ऐसे नहीं हो सकते, जो परमानेंट है उनको कभी रोटेट होना ही नहीं पड़ेगा। तो दो तिहाई रोटेशनल होंगे, उनमें से एक तिहाई जो होंगे उनको रोटेट करना ही पड़ेगा। ठीक है जी? इसके बाद कुछ सिंपल सी बात कही अगर दो तिहाई कैलकुलेट करते हुए कोई फ्रैक्शन आता है तो हम उसको वन गिनेंगे। यानी सपोज़ वो टू पॉइंट सिक्स टू आ रहा है तो हम टू पॉइंट सिक्स टू नहीं गिनेंगे, हम उसको थ्री गिनेंगे। ठीक है जी? ठीक है, इसी बात को और तरीके से कैसे कहा जा सकता है कि एक तिहाई क्या होंगे, वो नॉन रोटेशनल होंगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया। कुछ बहुत खास है, उनको इसलिए रोटेट करते ही ठीक है जी? तो एक तिहाई को क्या करना पड़ेगा, हर एजीएम के अंदर रिटायर होना ही पड़ेगा। और कैसे होगा? जो पहले आया था वो पहले जाएगा। The director who have been longest in the office since the last appointment are liable to retire by rotation at every general meeting. ठीक है जी? अब कुछ लोग इसमें से एग्जेम्प्ट है। एग्जेम्प्ट कौन से हैं जो मैंने आपको पहले ही बता दिए थे? कौन से जी? स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर को इसमें रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी नॉन रोटेशनल रहेंगे। ठीक है जी? वो अपनी टर्म पूरी करके रिटायर हो जाएँगे, वो तो डिफरेंट डील, लेकिन रोटेशन से रिटायर नहीं होंगे। ठीक है जी? अब ये अप्लाई करते ही, जैसा मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था, आशीष जी जो कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं, गगनदीप जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं और अनिल जो स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर हैं, वो तो रोटेट करेंगे नहीं। अब बचे कितने? नौ में से तीन गए तो बचे छः। छः में से एक तिहाई को क्या करना पड़ेगा? रोटेट करना पड़ेगा। वो एक तिहाई कितने होते हैं जी? दो। तो ये बचे हुए डायरेक्टर राकेश, श्याम, ये राम थे ऊपर तो इन्होंने गलत कर दिया, कोई बात नहीं, हम ठीक कर देते हैं। राम, श्याम, मेहुल, जिगीशा, कोमल, कविता, इनमें से किसी दो को रिटायर करना है। सिंपल, I hope clear हो गया। इतना सही आंसर है, इतना अगर आपने ठीक दिया था तो चार नंबर आपके। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव का बी पॉइंट। नमन जो कि एमडी है, ठीक है, और मनन क्या है? होल टाइम डायरेक्टर है। ओजस क्या है? डायरेक्टर है। कहाँ है जी? अपोलो लिमिटेड में। अब नमन क्या हुआ, उसने रिजाइन कर दिया अपनी पोजीशन से। क्यों कर दिया? तो इस तबीयत ठीक नहीं रहती थी उसकी। तो डॉक्टर ने कहा कि भैया तुम कंप्लीट बेड रेस्ट करो। अब मनन और ओजस क्या थे, आ, उन्होंने भी रिज़ाइन कर दिया। उन्होंने रिज़ाइन क्यों कर दिया जी? क्योंकि ये जो कंपनी थी ये स्लम सेल हो गई, अपोलो को खरीद लिया निम्बो ने, ठीक है जी। तो ओजस और मनन जो दो डायरेक्टर बचे थे, उन्होंने क्या किया, वहाँ पे नई कंपनी में उन्हें होल टाइम डायरेक्टर और डायरेक्टर की पोजीशन ऑफर होगी, तो यहाँ से उन्होंने रिज़ाइन किया और वहाँ से उन्हें वो जो है you know वहाँ पे डायरेक्टरशिप ले ली।
ठीक है जी, अब मनन और ओजस ने क्या किया, एक एप्लीकेशन डाली। कहाँ डाली जी? अपोलो लिमिटेड है, वो कंपनी जिन्होंने स्लम सेल कर दिया है। उन्होंने कहा भाई हमारी तो नौकरी चली गई क्योंकि आपने स्लम सेल किया था, इसलिए हमें कंपनसेशन दो। अब भैया वो जो नमन थे जो पहले ही रिजाइन कर चुके थे, उन्हें भी पता लगा कि ये लोग डिमांड कर रहे हैं कि कोई कंपनी बंद हो गई, तो उन्होंने कहा भाई फिर कंपनसेशन मिल ही रहा तो मेरे को भी दो। अब आपने ये बताना है कि कंपनी लॉ के हिसाब से किस किस को कंपनसेशन मिलनी चाहिए। ठीक है जी, I am sure आप अभी तक ऑलरेडी नोटिस कर चुके हैं कि नमन का तो क्या था कि वो स्लम सेल होने से पहले ही छोड़ गया था, तो ऑब्वियसली बात है जी उसको तो नहीं मिलेगी। और ये जो मनन है और ये ओजस है, इन्होंने जब रिज़ाइन किया तो इन्होंने क्या मिला, इनको कंपनसेशन एक तरह से मिल चुका है। कैसे मिला है? उन्होंने निम्बो लिमिटेड के अंदर नई पोजीशंस उन्हें मिल चुकी है। ठीक है, तो एक तरह से कंपनसेशन ऑलरेडी आ चुका है, तो थोड़ा सा गलत सा लग रहा है। चलिए एक बार देखते हैं कि इंस्टीट्यूट ने इसका आंसर क्या बताया। चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कंपनीज एक्ट के सेक्शन नंबर 202 के अंदर कवर होता है जी। वो उसमें क्या कहते हैं कि company provide that company may make payment of compensation of any loss of office. कोई भी अगर ऑफिस चला गया किसी का तो उसको कंपनसेशन मिलेगी। Such compensation is payable to, किस किस को मिलेगी? सबको नहीं मिलेगी। किसको मिलेगी जी? एमडी को मिलेगी, होल टाइम डायरेक्टर को मिलेगी, मैनेजर को मिलेगी। ठीक है जी। However no compensation shall be payable to any other director for loss of the company. अगर आप इनमें से कोई नहीं है तो फिर तो मिलनी ही नहीं है। इसके अलावा कंपनसेशन और कब कब नहीं मिलती? वेयर मैनेजिंग डायरेक्टर और होल टाइम डायरेक्टर और manager, managing director, whole time director और manager resign his office in view of reconstruction of the company और amalgamation with other company and he is appointing as managing director और होल टाइम डायरेक्टर और manager of the reconstructed company और body corporate resulting from such amalgamation. ठीक है जी, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, मनन को तो क्या है जी वहाँ पे डायरेक्टरशिप मिल गई है। ठीक है जी, pursuant to the reconstruction in the group of company, तो फिर ऑब्वियसली बात है वो तो नहीं मांग सकता कंपनसेशन। ओजस भी नहीं मांग सकता। क्यों नहीं मांग सकता? क्योंकि भाई वो तो डायरेक्टर है ना, वो एमडी है ना डब्ल्यूडीडी है। तो when a director, अब तीसरा केस सुनिए, when a director, whole time director resign his office his her will, उसने अपने आप ही तो छोड़ा था, तो भी नहीं मांग सकता, यानी कि नमन को भी नहीं मिलेगा। ठीक है जी, आंसर तो हमने आपको पहले ही बता दिया था, अब हमने आपको सेक्शन वाइज पढ़ के बता दिया है कि क्यों तीनों को कंपनसेशन नहीं मिलेगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव का सी, राजदीप जो कि डायरेक्टर है कंपनी में, intimated his willingness to participate in a board meeting scheduled to be held on August 21 through video conferencing. August 21 में होना था, उसने कहा यार मैं ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू इसको अटेंड करना चाहता हूँ। हम सब जाते हैं, कोविड का टाइम है, हम सबने नया नया चीज़ें सीखी है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, कई लोग ऐसी चाम में भी करना चाहते हैं। ठीक है जी, तो उसने क्या किया, जब जुलाई के अंदर मीटिंग हो रही थी उसने पहले ही कह दिया ये जो अगले महीने आपने रखी है ना, मैं चाहता हूँ कि मैं इसके अंदर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पार्टिसिपेट करूँ। तो चेयरपर्सन ऑफ द कंपनी ने राजदीप को क्या कहा कि भैया ऐसे नहीं होता, जुलाई में कह रहे हो अगस्त में हम पूरी तैयारी कर लें, कम से कम तीन महीने इन एडवांस बताना पड़ता है तो किया जाता है। अब आप ये बताओ कि भैया राजदीप अटेंड कर पाएगा या नहीं कर पाएगा? सिंपल क्वेश्चन है, डीप नॉलेज की जरूरत है। चलिए सबसे पहले आपको बता दूं एक कवर कहाँ होता है। ये होता है rule three of companies meeting of board and its power rule 2014 में। ये क्या कहते हैं कि डायरेक्टर को क्या है, साल की शुरुआत में ही in the beginning of calendar year ये बताना होता है कि भैया मैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये सारी मीटिंग्स अटेंड करना चाहूँगा। ये डिक्लेरेशन एक साल के लिए वैलिड होती है, ठीक है जी। और अगर वो नहीं बताता तो हम ऐसा मान लेते हैं कि भैया क्या होगा कि ये पर्सनल में आके ही अटेंड करना चाहता है, ठीक है जी। तो प्राइमा फेसी जो रूल गया है वो ये कहता है कि ऐसा नहीं होता कि आप जुलाई में कहो और अगस्त में आपके लिए मीटिंग रख दी जाए, ठीक है जी। ये तो हो गया जो हमारा एक्ट कहता है। लेकिन क्योंकि हम सब जानते हैं बोर्ड मीटिंग के ऊपर क्या है, एक सेक्रेटरी स्टैंडर्ड भी दिया गया है, तो उस सेक्शन, उस सेक्रेटरी स्टैंडर्ड का 1.3.4 क्या कहता है? वो कहता है कि the notice of the board meeting shall inform the director regarding the option available to them to participate through video conferencing board. तो जो नोटिस हम भेजते हैं, यहाँ एक सेकंड रुकना और सोच के अपने आप बताना वो नोटिस कितने दिन का होता है। I know ये इस क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है, लेकिन हमारी तो तैयारी पूरी चल रही है तो हमें पता होना चाहिए। क्या कह रहे हो, आपके दिमाग में आ रहा है इक्कीस क्लियर डे, तो वो गलत जवाब है। खैर सही जवाब वो आने वाले क्वेश्चन में बताएंगे। तो जब आप वो नोटिस भेजेंगे तो ही बता देंगे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मोड अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है जी। और अगर है तो उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या नेसेसरी इंफॉर्मेशन है, वो सब हर मीटिंग से पहले जो नोटिस जाता है उसके अंदर दिया करेंगे, ठीक है जी। अब आगे क्या कहता है, ये स्टैंडर्ड कहता है, ये भी ध्यान रखिएगा, ये जो बात कही है सेक्रेटरी स्टैंडर्ड में कही गई है, ना कि एक्ट में। एक्ट में एक ही बात कही है कि साल के शुरुआत में डिक्लेरेशन देनी होती है। तो डायरेक्टर, अब सेक्रेटरी स्टैंडर्ड आगे क्या कहता है कि director intending to participate through video conferencing और audio visual means shall communicate his intention to the chairperson और company secretary of the company, वो उसको बता देगा, ठीक है जी। तो वो कब बताएगा जी, वो कुछ सफिशिएंट टाइम में बता देगा। अब जी सफिशिएंट टाइम क्या होगा जी, आप अपने आप सोच सकते हैं। जैसे कि आप सेक्शन में देख रहे हैं, इस क्वेश्चन में देख रहे हैं कि चेयरमैन तो कह रहे हैं कि आप तीन महीने पहले बताएंगे, लेकिन सेक्रेटरी स्टैंडर्ड क्या कह रहा है कि आप हर नोटिस पीरियड जो नोटिस बोर्ड का दिया जाता है उसके अंदर अगर आप रिप्लाई कर देंगे तो सफिशिएंट एडवांस टाइम माना जाएगा, ठीक है जी। और नोटिस कितने दिन पहले दिया जाता है, अगर आपको अभी तक आंसर नहीं आया तो मैं आपको बता दूं वो सिर्फ सात दिन है।
ठीक है जी, आप कहेंगे अभी सर पिछली वीडियो में तो आपने बताया कि इक्कीस दिन का देना होता है, तो ये सबसे कंफ्यूजिंग पॉइंट है। ये मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, इसका इस क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है। हम लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं एजीएम और बोर्ड मीटिंग में। ये बोर्ड मीटिंग की बात हो रही है, ठीक है जी। एजीएम में इक्कीस दिन का नोटिस देना होता है, ना कि बोर्ड मीटिंग में। तो सात दिन पहले तक भी अगर सात दिन का तो नोटिस ही है, अगर मान लीजिए दो या तीन दिन पहले भी बताता है तो सफिशिएंट टाइम माना जाता है, ठीक है जी। तो चेयरपर्सन जो कह रहा है कि आपको तीन महीने पहले बताना चाहिए था, वो गलत बता रहा है। इसके ऊपर कुछ डिसाइडेड केस लॉज हैं, फटाफट एक बार नजर मार लेते हैं, ठीक है जी। Rupak Gupta versus UP hotels limited का बड़ा इंपॉर्टेंट केस लॉ है ये। जब से कोविड आया है ये केस लॉ लगभग लगभग हर attemp में पूछा जा रहा है, ठीक है जी। ये क्या कहता है कि अगर आपने कंपनी लॉ में पहले ऐसा इंटीमेशन नहीं भी दिया कि मैं इलेक्ट्रॉनिक मोड से लेना चाहता हूँ, कब देना होता है? At the beginning of calendar year, ठीक है जी, ये हमने अभी अभी ऊपर पढ़ा है। तो भी, तो भी ये नहीं माना जाएगा कि अब आप दोबारा इस मोड पे नहीं जा सकते या दोबारा आप ऐसा नहीं कह सकते कि नहीं यार मेरी पोजीशन ठीक नहीं है, आप प्लीज़ इलेक्ट्रॉनिक मोड अरेंज कराएँ। कंपनी को अगर आप रीजनेबल टाइम में बताएँगे तो कंपनी को कराना ही पड़ेगा, ऐसा इस केस में डिसाइड किया गया था। तो ऑब्वियसली इससे आप समझ ही गए होंगे कि चेयरमैन ने जो कहा वो बिल्कुल गलत है और राजदीप जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू इसको अटेंड कर सकता है। I hope it is clear. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए क्वेश्चन फाइव का डी कहता है कि एक डायरेक्टर जब इंडिया छोड़ रहा था किस काम के लिए? मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए। उसने बोर्ड को बता दिया कि भैया वो अगले छः महीने के लिए अवेलेबल नहीं है, वो जा रहा है अपना इलाज करा रहा है। अब उसकी एब्सेंस में क्या हुआ, एक के बाद एक धड़ाधड़ धड़ाधड़ तीन मीटिंग कर डाली जी उन्होंने छः महीने में, जिसका उसको कोई नोटिस नहीं दिया। अब आप बताइए क्या ये कंपनीज एक्ट में डिफॉल्ट है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं? आप प्राइमा फेसी आप लोग देख रहे होगे कहेंगे कि हमें तो पता ही था कि वो छः महीने के लिए बाहर है, आएगा ही नहीं, ठीक है ना। लेकिन आपके दिमाग में हो सकता है ये बात भी चल रही हो कि हो सकता है वीडियो कॉन्फ्रेंस से अटेंड कर लेता हूँ। तो अब इसका exact answer as per the provision क्या है, ठीक है ना, अपने दिमाग से नहीं बोलते, प्रोविजन से पढ़ के बताते हैं कि इसका एग्जैक्ट आंसर है क्या। तो आइए जानते हैं इसका आंसर क्या है। देखिए सही आंसर सही सेक्शन से आप पता होना इसलिए भी जरूरी है कि तुक्केबाजी से लॉ नहीं चलता जी। लॉ के अंदर सेक्शन वाइज बात होती है। मैं तो कह दूंगा भाई ये तो बिल्कुल नाइंसाफ़ी है, ठीक है ना। लेकिन ये आर्ग्यूमेंट कोर्ट्स में तो हो सकता है अच्छे लगते हो, वैसे कोर्ट्स में भी अच्छे नहीं लगते, सिर्फ फिल्मों में ही अच्छे लगते हैं। एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं होता, सेक्शन वाइज ही केसेस लड़े जाते हैं। आइए समझते हैं सेक्शन क्या कहता है। सबसे पहले समझते हैं कि नोटिस जो हमें देना होता है, किसका नोटिस देना होता है जी? बोर्ड मीटिंग का, ठीक है जी, बोर्ड मीटिंग का। अभी अभी मैंने पिछले में ही आपको क्लियर करके बताया कि बोर्ड मीटिंग के नोटिस और एजीएम के नोटिस में फ़र्क होता है। तो बोर्ड मीटिंग का किसमें कवर होता है जी? वो होता है सेक्शन 170 सब सेक्शन 3 और एजीएम का किसमें कवर होता है जी? ये आप नीचे कमेंट करके बताइए, क्योंकि हमने पिछली वीडियोस में ही ये कवर कर चुके हैं। और बोर्ड मीट जो एजीएम का नोटिस होता है इसके ऊपर हर साल क्वेश्चन आता है, इसलिए I believe आप सबको याद हो जाना चाहिए था उसका सेक्शन। तो चलिए section 173 of sub section 3 of companies act क्या कहता है? वो कहता है भाई not less than seven days, सात दिन का नोटिस देना होता है जी, इन राइटिंग में देना होता है। ये नहीं कि मैंने फ़ोन करके बताया था भाई साहब मिलना है तो आ जाइएगा, ठीक है। किस किस को देना चाहिए? हर डायरेक्टर को देना होता है। कहाँ देना होता है? उनके अवेलेबल रजिस्टर्ड एड्रेस जो भी हमारे पास दिया गया है, चाहे वो इंडिया का हो चाहे बाहर का हो, कोई बाहर का भी डायरेक्टर है तो भी नोटिस पहुंचना चाहिए सात दिन पहले, ठीक है जी। कैसे पहुंचना चाहिए? हैंड डिलीवर्ड भी हो सकता है, पोस्ट से भी भेज सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं। तो अगर वो बाहर था तो भी हमारे पास उसका ईमेल एड्रेस होगा, हमें उसको ईमेल ज़रूर करना चाहिए था, ठीक है जी। इसके अलावा further notice of board meeting shall be given, सबको देना है, even even when the meeting was held on pre determined date, हमेशा इसी डेट पे होती है जी, सबको पता है, तो भी आपको नोटिस दोबारा देना है। प्री डिटरमाइंड इंटरवल हर एक हफ्ते के बाद होगी, हर महीने बाद होगी, तो भी आपको नोटिस देना है, ठीक है जी। आ, ये एक केस है जी कॉपर माइंस का, ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, मीटिंग के प्रोविजंस में हमेशा इसका जिक्र होता है। इसमें क्या कहा गया, it was कहा गया कि it is necessary, बिल्कुल देना ही देना है, even if directors has informed कि वो नहीं आएगा, हमें पता है वो नहीं आएगा, फिर भी नोटिस पहुंचना चाहिए। अगर उसने कह भी दिया ना कोई बात नहीं मत भेजना, तो भी भेज देना सर, वो बाद में पलट जाएगा। If the notice of meeting is not given to one of its director, meeting of board shall be invalid. भाई साहब हम वो मीटिंग को मानेंगे ही नहीं, और जो भी रेजोल्यूशन पास हुए हैं वो क्या होंगे? इनऑपरेटिव, उनकी कोई अहमियत नहीं है। ये कहाँ डिसाइड हुआ था? एक लैंडमार्क केस में हुआ था, Parmeshwari Prasad Gupta versus Union of India. मजेदार बात यह है कि हम भली कहते हो ना कंपनी लॉ में बहुत सारे बहुत सारे केस लॉज हैं, बहुत सारे केस लॉज हैं, लेकिन ये कुछ केस लॉसेज हैं जो कि बहुत ही लैंडमार्क हैं और लगभग हर दूसरे attempt में पूछे जाते हैं। Parmeshwari Prasad Gupta versus Union of India एक ऐसा ही एग्जाम्पल है। देयरफॉर इसका मतलब आप समझ ही गए ना भाई साहब, भले वो छः महीने के लिए ना हो, आपने तो देना ही देना है। और अगर आपने नहीं दिया तो क्या होगा? एक तो Parmeshwari Prasad Gupta versus Union of India में पहले बता दिया क्या होगा, क्या होगा जी, इनवैलिड हो जाएगा रेजोल्यूशन जो हमने पास किया। इसके अलावा इसके अलावा हर वो ऑफिसर जिसके ऊपर इसको भेजने की ड्यूटी थी, उसके ऊपर फाइन लगेगा। कितना लगेगा जी? पच्चीस हज़ार रुपये का। एक पे नहीं जी, सब पे, जिस जिसको भेजना था, ठीक है जी? और फिर उसके बाद क्या होगा? ये मीटिंग नल एंड वॉइड हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि Parmeshwari Prasad Gupta versus of Union of India में ये डिसाइड हुआ था। I hope it is clear to you. बहुत क्लियर सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन केस स्टडी थी जो कि अक्सर हमें कंफ्यूज कर देती है। चलिए इस क्वेश्चन के आखिरी पार्ट की तरफ चलते हैं। बड़ा ही सिंपल और डायरेक्ट सा क्वेश्चन है, अगर आपने कंपनी लॉ की तैयारी अब तक अच्छी कर रखी है तो। इसमें क्या लिखा हुआ है, सिंपल है, वो कुछ अपॉइंटमेंट्स करना चाहते हैं, आप बता दो कर सकते हैं नहीं कर सकते। राम जो है डायरेक्टर है क्लीन इंडिया का, क्लीन लिमिटेड का, उसको भैया हम सीईओ बनाना चाहते हैं जी, या सीएफओ भी बना सकते हैं जी। तो क्या बना सकते हैं या नहीं बना सकते जिस कंपनी में हम पहले ही डायरेक्टर हों? और दूसरा, हम राम को क्या मैनेजिंग डायरेक्टर बनाना चाहते हैं, कब? जब श्याम जो है पहले से ही मैनेजर है। बहुत सिंपल क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन, चार नंबर बिल्कुल जेब में अगर आपको ठीक से इसका आंसर पता है तो। चलिए फटाफट बताते हैं इसका आंसर है क्या। चलिए सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि सीईओ होता क्या है। सीईओ होता है हर वो व्यक्ति जिसको कंपनी ने एज अ सीईओ अपॉइंट किया हो, कब? Section two sub section eighteen of companies act के अंदर, ठीक है। चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन है? जिसको सेक्शन टू सब सेक्शन नाइनटीन के अंदर अपॉइंट किया गया हो एज अ सीएफओ, ठीक है जी। अब कंपनीज एक्ट में ऐसी कोई भी प्रोविजन नहीं है जो कहती हो कि सीईओ या सीएफओ एक ही कंपनी में एक बंदा नहीं हो सकता, ठीक है। हालांकि जो भी दूसरे प्रोविजन है जैसे रेम्यूनरेशन और इन सब के हैं वो हमें देखने पड़ेंगे, ठीक है जी। इसके अलावा regulation 77 of table F क्या कहता है? Director can be appointed at CFO, manager, company secretary और सीएफओ ऑफ सेम कंपनी, ठीक है जी। ये बड़ा साफ साफ कहता है कि आप सीईओ बन सकते हैं, मैनेजर बन सकते हैं, कंपनी सेक्रेटरी बन सकते हैं, सीएफओ बन सकते हैं एक ही कंपनी के अंदर, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है कि राम सीएफओ बन सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अब जो सेकंड पार्ट है वो क्या कहता है, section 196 sub section 1 of companies act क्या कहता है, एक कंपनी में भैया या तो एमडी होगा या मैनेजर होगा, दोनों एक साथ नहीं होंगे, ठीक है जी, दोनों एक साथ नहीं होंगे, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है अगर श्याम जो है वो पहले से ही क्या है वहाँ पे मैनेजर है, तो फिर हम हम राम को मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं बना सकते। I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हुई होगी और लास्ट मिनट प्रिपरेशन में आपकी इसने ज़रूर हेल्प करी होगी। इस, इस attemp में जो बाकी क्वेश्चन पूछे गए थे उनकी वीडियोस हमारे चैनल से पहले ही अपलोडेड है, आप ज़रूर जाके उन्हें भी चेकआउट करें, आपको अच्छे नंबर स्कोर करने में हेल्प करेगी। हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए। Grasp it well.